गुड इवनिंग एवरिवन गिल्ज मिन्टोर दे ओफिशली यूटूब चैनल ते में थोड़ा सब्दा वेलकम कर रहे हैं उमीद कर रहे हैं तुसी जित्ते भी होंगे ठीक ठाक होंगे PS PCL Online Crash Course आज जसी करन जा रहे हैं Mathematics दा नमा टॉपिक बहुत important है टॉपिक है साथा इदा बॉट एंड स्ट्रीम जिन्हों अक्सर बार कहादने है कि नाव तारा ठीक है इस पैशली एक important topic बन जन्द है क्योंकि किसे ने किसे topic देना रिलेट ने है मैं ता डिनान पूरे tricks, logic, funday, unit method सांजा करांगा जिस करके तुसी PS, PCL examination नहीं बलकि कोई भी further exam दोंगे तो थोड़ा score definitely बहुत अच्छा आएगा मैं tricks ता अडन दसांगा स्वाल करांगे अपना, अच्छे अच्छे level दे questions करांगे और भी कुछ मज़ेदार गिलां बतां कर दे रहांगे जे कर तुसी चौने तो अड़े तक 10 सरकारी या सामिया latest जानकरी, paper देस्वन, slabber देस्वन, important updates तो अड़े तक सबतो पहला पहुंचे तो तुसी इस चैनल नो subscribe करना नहीं पुलना ते नाल ही bell icon नो जुरूर प्रेस करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी दित्ते के साथे Instagram, Telegram, WhatsApp ग्रूप ते क्लिक करके तो उसे जुड़ सकते हूँ जिते थो उन्हें important updates, magazines और PDF शेयर किते जान देने दसना चामागा PS, PCL, exam अधि चंडिकर administration दे सबंद दी विच गिल्ज मिंटोर दी टीम ने थोड़े लई टेक्स गिवन बाइ सेंटर गॉर्मेंट थीक है तो फिर ता नूँद चेंजस मिलनेंगे थोड़ा जा रेट दे अंदर और अल्सो बहुत important है बहुत अच्छा feedback है और कुछ students नूँ जो problem आ रही है कि सर जिस अनूँ mock test save नहीं हो रहे ता थो नूँ एह लगबक कल नूँ definitely ता डी है problem बिल्कुल सवल हो जेगी और तुसी तहड़ा पर्टीकुल एक dashboard बनेगा डेशबोर दे अंदर तुसी देख सकोंगे कि तुसी किनना packages लेया है किना material यूज कर लेया किना pending है सब कुछ तुन everything will be get there ठीक है ता पर कलास दी शुरुआत करांगे एक में ता डेना गलसाजी करना चौना है किसे बच्चे ने सानों बहुत अच्छा है कोडेस पर जयावा ठीक है motivational thought है बहुत अच्छी है यह लिख है कि push yourself because no one else is going to do it for you हमेशा अपने आपनों अगे push करो तक्का मारो ताकि कोई कोई तो अडेली नहीं करेगा यह चीज important golden period है क्योंकि साडेना हजारा सामना बच्चे जोड़े ने सानों पता है कि असी डील कर दे हैं फोन हों दे हर किसी दीक को चीज हों दी है कि मैं इस particular post नो crack करना है ता दिखो अपने अंदर एक हिम्मत होंसला और जजबा रखना बहुत जुरूरी है बहुत ही बच्चे ने जड़े surrender कर चुके ने जड़े अपने आपनों dummy में कह सकता है समझ चुके ने कार बैठे form पर तक फर जदा हो गया नहीं preparation करनी पएगी तो उनों पता होएगा TCS company जो paper लेगी PS PCL दा ओही company है जिसने की SSC दे paper conduct कर दी है तो तो तुसी याद रखना है कि paper दा level असी ने कह सक दी easy आएगा क्योंकि तुसी अपनी तयारी बहुत अच्छे level दी करनी है तो थोड़े ली दुनिया चीज़ां बहुत असान हो जानगी है Basically कुछ basic structure समझावांगा boat and stream हुंदा की है फिर अपा question से रीदा सिलसला शुरू करागी important चीज़ां है कुछ तुसे याद रखनी है तो अड़े दिमाग दे अंदर ठीक है important facts ने तद ही तुसे इस concept नो अच्छे तरीके ना cover कर लोंगी boats and streams question are specially type of the time and distance and questions but as there are specially tricks and methods in the solve these questions and hence the easy and convenient to the study them in the separate chapter is very good scope of question तो बहुत अच्छे ने way of method बहुत अच्छा है या दो चीज़ां याद रखनी है थे points ने बहुत अच्छे अच्छे right ता definitely आपानो जोर लोना नहीं पएगा देखो question नो practically तौरते समझो तुसी जद तक तुसी mathematics नो practically तौरते नहीं समझोंगे अच्छा math नहीं सिख सकते right तुसी देखोंगे कि अगर पानी दी तारा इंज करके है ठीक है ता तुसी भी अगर इस पानी दी बीच तेर रहे हो जा रहे हो स्मीविंग कर रहे हो ता पानी दी गती प्लस तहडी गती दोनों की हो जेगी स्पीड एड्ज हो जेगी अगर तुसी मानलो बाइदेव यही पानी अगर इंज करके रिवर है और इस रिवर दी अंदर इंज वोटर जा रहा वा ठीक है एस वोटर नों अपने कह सकते हैं कि अगर तुसी इस वोटर दी अगेंस्ट कोई मैं है कोई वीमन है या मेल या फ याद रखना है कि थोड़ी में कह सकते हैं कि पानी दी गती दी विच तुहां डी गती की होजेगी जोर लगेगा इट मीन्स है कि तुहां नो डबल एफड करना पहेगा तो स्पीड दोनों की हो जानगी या माइनस हो जानगी है क्लियर है इफ दा स्पीड ओफ करन्ट स्विमिंग यानि बोट एन शिप इन दा स्टील वाटर स्टील वाटर कहने ने कि जिद आप शांत पानी पानी खड़ा होया है जिद्ना की एक्जांपल बहुत सरे हुंदे ने जिद्ना चपड है जिमें आपका कह सकते हैं कोई लेक है उते पानी नहीं चलदा पानी खड़ा होया है तो उन्हों अपा स्टील वाटर कहने है इन स्पीड ऑप स्ट्रीम वाटर किनने भी किलोमेटर पर आर च दे रखे है मीटर पर सेकंड च दे रखे है ता अपनो डेफिनेटली चींज करना पएगा एक कंसेप्ट बहुत अच्छा है हलांकि आसी यह नों डिस्टेंट टाइम डिस्टेंस तो बादाच कर देता अध दूसरी चीज़ ता नो दासती स्पीड ऑप स्वीमर मतलब तुसी है ठीक है ता मतलब यह बोट है यह शिप है डारेक्शन ऑप स्ट्रीम मतलब एक क्वेशन थो नो इंज भी दिता जा सकता है कि डारेक्शन ऑप स्ट्रीम डारेक्शन ऑप स्ट्रीम ठीक है ता मतलब तो ह एक रोज है कि पार्शी इंड याऊ सब्सक्राइब्टर करें एक पर देना है पहला क्योंकि बादे विच आपनों प्रॉब्लम नहीं आएगी पिछले कुछ कंसेप्ट दे अंदर मेक्सिमम स्टूडेंट से जदा कहने ने कि सर प्लीज सवाल रपीट कर दो ठीक है शेयर कर दे चलो नाल दीना मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज कॉपी दा लिंक अगर तक तक तोनों बेसिक चीज समझ आई तो मेनों जरूर दसो एक बर ही दास दो अगर टाइम लगेगा क्योंकि बाद देविच आपन बेसिक चीज जांते डिसकस नहीं करांगे बार-बार मैं तो आनुए क्वेस्चन देना है क्वेस्चन हमेशा याद रखने है 5.5 km नदी दी चाल है ठीक है 5.7 km दर या क्या सकता है क्या सकता है ओंटर अवर् गनेज उस्पीड शह क्योंकिर न्यौ ये 5.7 km नदी दी फिन चाल है तुसी यह दसना है कि तो अन्हों पुछया गया कि speed of a man in the downstream कादेच दसना माँ downstream ठीक है downstream दा मतलब है तारादी दिशा दिनार अते upstream होएगा तारादी विपरीत देखो practically तौरते हैं अपन सवाल नो बहुत अच्छे तरीके ना समझना है जे मैं कह सकते हैं कि देखो एह बोटी होगी speed एककादी होगी रिवर्दी होगी ता तुसी downstream दे अंदर जिदू जाओंगे ds करोंगे तुसी तो अडेकोड़े की होजेगा आठ पलस 6 यानि तो हड़ी गती किनी होजेगी 14 km प्रतीक हैंटा होजेगा इस सवाल इतो तक समझ आ गया ठीक है आपका कह दिए कि upstream upstream दी गल करांगे आप अप्स्ट्रीम किना होजेगा 8-6 होजेगा तो किना होजेगा तो अडेकोड़े 2 km प्रतीक हैंटा है इतो तक सवाल सरे नो समझ आ गया जरा सवाल समझो एक बार PS PCL दी पेपर चेक प्रशन आया बिल्कुल सेम जाए रेलेटेड कोशन सीगा कहने दा कि if the speed of a swimmer if the speed of the smitter in the direction of stream यानि downstream दी गल है downstream दे वेचे किया क्यों दी speed के नहीं है 10 km प्रतीक हैंटा है कि दी speed है? पुर्द चलाएंगे तो जोर ज्यादा लोना पएगा उत्ते हमेश्या साधी स्पीड काट हो जेगी क्वेश्चन तो नो यह पुछेगा सवाल दे एंड चे एही चीजां तो पुछियां जानगी है कि find the speed of stream याद रखना है एथे मैं तो नो यह ट्रिक दास रहे है find the speed of यादा तो अनो swimmer दे रखे है की दे रखे है या तो अनो की दे सकेगा इथे बोट दे देगा या तो अनो कोई भी जिद्धा शीप पोचले दसो clear है तब इन्हों में हिंदी पंजाबी चता अनो कमा तब खड़े हुए पानी दी चाल दसो कि नहीं है यह भी सवाल पुछा जासकता है हमेशा याद करना है कि आधे X पहली value है नहीं यह दूजी value अपान दी विच two कर देना है की करोंगे पहली value plus दूजी value गिवन अनो और अपान दी विच तू कर दोंगे तो हड़ा answer चंद सेकेड़ आज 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 आजएगा जे तुसी एसे question नो, कादे नार करोंगे, method नार करोंगे, तो method थो नो में थोड़ी ऐस जगा देविच समझादना है, बाइदावी समझना पएगा थो नो, क्योंकि paper देविच problem नहीं आएगी, तुसी लिख सकते हों कि जो बंदा खड़े होई पानी चा जा रहे है, उधी speed तुसी किनी लिख सकते हों, उधी speed किनी होएगी, x km पर आरखे, clear, ठीक है जी, तुसी कह सकते हों कि particular जो तो अडेकोले पानी है, still water है, मतलब still water है तो अडेकोले यह स्पीड किनी होएगी, तो तुसी कह सकते हों, y km प्रतिकेंट है, clear, होन अईथे particular यह हो रहे है कि अगर एक बंदा खड़े होए पानी दे नाल मिलके अगा वद रहे है, तुदी speed किनी है, 10 km पर तीकेंटा है, clear है न, ठीक है जी, और विपरीत दे विचे गाल करिये, ता पुठा आएगा, x-y बराबर किना होजेगा, 6 km पर तीकेंटा होजेगा, होन एस आडेकोल, equation number first होगया, equation equation number दूज्या होगया, आपा पहले यती दूज्या नों जोडांगे, तो अपने कोड़े ay ना y काट होगया, तो आडेकोल 2x बराबर किना होजेगा, 6, x बराबर किना होजेगा, 8, clear है मेरी गल, x से थे, आपा का दा मन्या, x आपा मन्या सीगा, कि जो बंदा किसी खड़े हो होजेगा, तो अडेकोल 6, 2, बराबर काट करोंगे, तो 8 km प्रती केंटा होगया, ताद तो हानो x, y, z दी जरूरत नहीं पाएगी, मैं तो नों गायच एही चीजां समझा रहे हैं, समझना है, practically तो औरती मेरा question समझना है, कोई problem नहीं आएगी, clear है, सवाल बहुत ने मेरे क करने करान दे, मैं तोहनों इही चीजां बार बार दसांगा, ठीक है, होन एक सवाल इह अपोजिट करो, कि पुछ सगधा है, यदा सी तीजे तरीके सवाल तोनों पुछ आ जासगदा है, कि एक बोट है, अगर रहो पानी दे बेच हो, पानी दे मैं कह सकना है, कि पानी दे तुसे एथे थी speed कड सकदे थे, speed दा मतलब है उन्धी 4, ता मतलब speed दा rule हुंदा है, distance बटा किना हुदा है, time, distance बटा time हो जएगा, इन्हों cut करोंगे तो तुसे कह सग देऊ, भी 8 km प्रती केंट है, मतलब 1 केंटे च, उस किस्ती ने 8 km दूरी तया कीती, तब 5 km पंजा केंट दिविच देती सी, अगर एही ही तो अगली condition क्या जावे कि जदो अप stream सीगा, उदो बती किलोमेटर पर आर सीगा, मतलब बती किलोमेटर नौटे आर, बती किलोमेटर चे टोटल किनने केंटे लगे, आठ केंटे लगे, ठीक है तर एच तुसी की कड़ोंगे, ती स्पीड ठीक है, होन सवाल दे विच थो उन्हों दो तर गला पुछियां जा सकती है, दसो एच थे, नदी जो है, साटे कोड़े नदी है, उदी चाल किननी है, या थो उन्हों पुछा जा सकते है कि water of river उदी speed किननी है, तथ उसी तो अड़े कोड़े पहली speed आगी, दुजी speed आगी ट्रिक तुसी implement करनी है, की लिखोंगे तुसी हमेशा एह हो जी स्तीती दे वेचा, कि x-y बटा 2 कर दोंगे, आठ तो अड़े कोड़े गिवन है, अठे माइनस 4 बटा 2 कर दोंगे, तो तुसी 4 बटे 2 is equal कितना लिख सकते हूं, अंसर 2 लिख सकते हूं, इसे सवाल नों अप प्याराजा सवाल है, जल्दी-जल्दी करना है, सारे बच्चे ने टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करांगे, कुछ भी सवाल समझ नहीं आएगा, मैं तन दसांगा, I will tell you, की method हो सकते है, की तरीका हो सकते है, सब तो पहला आपकी कर दें, कहनदा है कि एक बंदा, रोज केंटे हां चाओंदा है, दूरी तो ठारा किलोमेटर है ना, ठारा किलोमेटर चे कवर करन चे बारा केंटे लागए उनू, दसो की तुसी speed of stream किलोमेटर पर आर किन्नी है, दिखो जी, इस सवाल नूँ सबतों पहला आप पहला तरीके तरीके दार तरीके ना कर दिया है, ज speed दा formula होंदा है, distance बटा time, distance टोटल ठारा किलोमेटर टाइम है, चार केंसल करेंगे तो अपने कोड़े किलोमेटर परतीक हैंटा, clear है, या नूँ साधे चार भी लिख सकते हैं, कोई दिख करनी है, इसे नूँ जे, अपा मेरे प्यारे बच्चों, आपा लिखांगे upstream, upstream दा मतलब है कि पानी दे विरुद्ध आपा पुठा हो ना, ता एदा भी देखो, डालता speed हो रही है, आपा इती speed लिख देने, speed of upstream, ता तुसी लिखोंगे distance बटा time, total distance टा साधे को ठा रही है, आउन लग गया, किना time लग गया, 12 केंटे, जे नू कैंसल करांगे, ता 6 ती ठार जे ने, बहुत ज़्यादा बच्चे, कई बरी ना, टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर दे और उते सिर्फ होना दी डिमांड होंदी है, कि तुसी सारे PDF शेर कर दो, PDF असी को तियार करांगे, it takes time, थोड़ा या time लग दा है, ता हमिश्या थोड़ा या time लग दा है, तुसी भ अपानों पुछा गया है, कि speed of stream की होएगी, clear है, ता तुसी यह थे लिख सागदी हों, तो अडे कोड़े की यह downstream, माइनस तो अडे कोड़े की सीगा upstream, ठीक है, x-y करकी भी लिख सागदी हों, बटा दो, ठीक है, 9 बटे 2, और एनू लिख सागदी हों, तेन बटे 2, बटा अप्शन नमबर 2 आगया, clear है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रिशानी नहीं है, I think सारे नू समझ आगया होएगा, इससे सवाल दा, मेरे कोड़े दूज्जा तरीका हो रहे गया, तुसी x-y-z ना कर सक दे हो, तो नो पता है, कि मैं हर बच्चे नो x-y-z method नहीं लेके जा उस तो बाद थोनो की दे रख्या, time, time थोड़े कोड़े किनना है, 4 दे रख्या है, मलब time पहला है, सवाल दे, अंदर थोनो होर दूज्जी, कोई value नहीं देती, एथे time 2 दे रख्या, time 2 तो अड़े कोड़े किनना है, बस तो हड़ा answer हो गया, हो तुसी find की करना है, तुसी find थे करना है, कि speed of stream, ठीक है, तारा दी, चाल दस नहीं है, तुसी, तथ तुसी की लिख सकते हो, x बटे 2, trick मेरी एही कहन दी है, और 8 लिखोंगे 1, और 8 साट एकुल time हो गया, पहला, और 8 हो गया 1, और 8 हो गया time दूजा, ठीक है जी, मेरे प्यारे बच्चों, होन तुसी क कर सकते हो, ठारा बटे 2 लिखोंगे, क्योंकि x था ठारा ही है, देखो, 1 बटे किना लिखोंगे, 4 और दूजा लिख दोंगे, 1 बटे 12, और मेरे प्यारे बच्चों, इदा अंसर किना हो गया, 9 हो गया, इना दोना दा LCM करोंगे, तो अड़े कोड़े किना LCM आ रहे है, 12 बारा ना चार ना डिवाइड करोंगे, तिन ना थी, बारा ना एक ना एक आ गया, तुसी कह सकते हो, 9 into 2 by किना आजेगा, 12 आजेगा, so cut by किना आजेगा, 6 नो की करोंगे, तुसी 9 by 6 नो जो कैंसल करोंगे, तो 6 कम 6 और 6 पंजाती, तो 1.5 किलोमेटर परती केंटा थोड़ यह कोड़ी, speed of stream आजेगा, this is the also basic method you can do, no problem, everybody, अगर सारे नो समझ आ चुके है, तो प्लीज एक बद थमनेल उपर करके दस दो, कि हांजी सर सवाल समझ आ चुके, session लंबा करांगे, ठीक है, and also, अगर सारे students, एक चीज हो रहा है, सारे जने दसो कि time आपा mathematics दी class दा चेंज कर सकते हैं, तो उसी सारे ने दसना है, कि आपा इस particular class दो, शाम दो, छे बजे कर दिये, कोई दिक्कत नहीं है, सारे जने दसो, हांजी, बिलकुल, बिलकुल, शाबाश, बहुत अच्छे है, good, very good, ठीक है, जल्दी-जल्दी दसना है, सारे बच्चाने, सवाल समझ आ गया, त स्पीड ऑफटने दसना है, बहुत ही खुब्सुरह सवाल है, कोई दिक्कत ही नहीं है, अच्छा सवाल है, अल्टरनेट मेथर नाल भी कर सकदे हूं, जितना तो अनू चंगा लग दे सवाल, उधना ही इंदा अंसर फाइंड कर सकदे हूं, मेरे प्यारे बच्चों, सवाल सवाल बहुत अच्छा है, important सवाल है, tricks नारग कीता जा सकते हैं, किसे बच्चे नो कोई दिक्कत नहीं ओनी चाहिए, चलो, शुरू कर दें, इस सवाल था सिलसला, सबतों पहला आपा की लिखांगे, आपा नो एथे, आपा फाइंड की करना है, कि speed of a bot in still water, मतलब शांत जल द किस्ती दिया है, आपा इसे की लिखांगे, आपा इसे लिख सकने है, कि आपा लिखांगे, speed of a bot in still water, still water, still water, still water किना हो जेगा, b, x km परार हो जेगा, x km परार हो गया, अपा की लिखनावा, कि that stream भी, यानि मैं कह सकता है, कि that stream भी किना हो सकता है, y km परार हो सकता है, पहला बेसिक जा तरीका समझ लो, तद आपा सवाल दे, बस आपा चौटे चापक दाएंगे, ठीक है, हलाकि तुन में सेम सवाल करवाया, तुसी उन्ज़ भी कर सकते हूं, answer कोई problem नहीं आएगी, यार, basic तरीका, दोनों तरीके जरूरी है, ठीक है, होन तुसी की कर सकते हूं, मेरे कोड़े, therefore question है सकता है, total distance किन नहीं है, इन नहीं होगी, जे मैं लिखांगा कि x plus y, बराबर मेरे कोड़े किना हो जेगा, दो केंटेंज कवर किता जा रहे, यह ता मे तो जोड़ दो तो आडांसर आजेगा, clear है थो तक, मेरे प्यारे बच्चो, एथो तक अगर तोनों एहे चिज़ां समझ आगी है, तो मेनों जरूर दसो, method कीते जा सकते है, कोई दिक्कट नहीं है, clear है, very good, शाबाज, ठीक है, होन देखो, इसनों आपका किसनल करांगे, tricky approach मेरी ओही कहेगी, जो तोनों जस्ट में सवाल करवाया है, but in fact that, सवाल इस समझना है, पिछले सवाल डिफरेंस की सिगा, last सवाल देविच डिफरेंस सिगा, मेरे प्यारे बच्चो, एथि सिगा, कि थोनों दसना सिगा, speed of the stream, stream हुंदी है, तुसी समझना है, कि जो तारा है उस तारा दी speed दसनी है, तो तारा कदे खडी ता हुंदी नहीं, याद रखना है, जो तुसी मैं कहा सकता है, कि जमें भी तुसी का घर दा पानी देख्या सिगा, जदो अपने पिछे जे मैं का आखड़ा दा पानी टोट गया सिगा, जदो हड आ गया सिगा, तक किनना तो तुसी किनना तेजी नर जाओंगे, इनफेक्ट देट उस तारा दी आपा speed दसी है थे, अई थे हुन सवाल ची की पुछा जा रहा है, एक करना still water, still water दा मतलब है कि खड़े हुई पानी दी दिशा द तुसी दसनी speed की नहीं है, उन तुसी काओंगे सर, खड़े हुई प फाइंड कराएंगे, एथे सानु की पता लगे है, कि total आपा downstream दी, आपा गया है, downstream दी speed किनी है, मतलब speed of downstream किना होएगा, speed दा formula होंदा, distance बटा time, total यानि आपा कैसे ने, भी 2 कंटेंज कवर कीता, ता 10 किलो मेटर परती कंटेंज दी speed ना गया है, जे आपा गाल करिए कि upstream, upstream दी speed आपा दसनी है, ठीक है, upstream दी दसनी है, ता अपा लिखागे, distance बटा time, मतलब B बटे 5 होजेगा, ता मतलब A हो गया, तो अटा 4 किलो मेटर परती केंटा, it may be something that is happening, distance the upstream, ठीक है, clear है, ता सवाल दी वेच, method और pattern समझना बहुत जरूरी है, एथो तक सारे बच्चानों सम ठीक है, तुसी एथे find करना है, तुसी find करना है, no down कर सकते हो, speed of still water, जदो भी still water दा answer करोंगे, तो तुसी एथे लिखोंगे, x-y, याद रखो, x-y बटे किना कर दोंगे, 2, यानि पानी, खड़े होए पानी दी, अगर तुसी स्पीड दसनी, चाल दसनी है, तो इथे 10 प् किलोमेटर प्रती के answer आजएगा, I hope थो नों बहुत अच्छे तरीके ना, difference समझ आ गया होएगा, clear है, मैंनों सारे बच्चे दस दो एक वरी, clear answer, सवाल दसनी, हां जी सारे नों समझ आ गया, शाबाश, बहुत अच्छे, very good, very good, very good, ठीक है, PS, PCL, बहुत simple जा paper होएगा, अ आस तो औरती याद रखने है, ठीक है, चलो जी, होन इसे नों अगर अपा अप्रोचिबल ना तरीके ना कर दें, तो साड़े कोड़े X ती value किनी है, 20 है, साड़े कोड़े टाइम पहला किना देता है, सांनों 2 दे रखे, अथे टाइम दुजा मेरे प्यारे बच्चों 5 दे किना कर दो, X बटे 2, एक बटे टाइम पहला इनों प्लस कर दने, एक बटे टाइम दुजा, ठीक है, होन तो सवाल किया, कि 20 बटे 2 हो जेगा, और तुसी क्या सेग दें, 1 बटे 2 प्लस बटे कोड़े किना हो जेगा, 1 बटे 5, मेरे प्यारे बच्चों, इना दोना नों 5 आया, 5 नाल किता, 2 आया, so we have a 10 into 7 by 10, cancel कर दो, तो आटे कोड़े किना आ गया, 7 किलोमेटर प्रती किन्ठा आ गया, यार पेपर छे थोड़े कोड़े बहुत सरा टाइम होएगा, मेरी गारंटी है, मैं तो नों एस चीज नों बार बार कहांगा, कि थोड़े अगर एक मैथ सवाल नहीं होँदा, मैं तो नों एक-एक सवाल दे, तिन-तिन तरीके दस रहे हैं, और चोथा तरीका तो नों ऑप्शिनल मैथड दस हांगा, और पंजमा तरीका थोड़े कोड़े हैं, तुसे जान देओ, किड़ा तुक्का मारना, ओनी करना, ठीक है, पेपर चे याद र अब स्क्रीम 6 के अंटेने बिच है, तो स्पीड ओफ स्क्रीम 10 है, इस सवाल मैं तो नों करवा चुके है, तो फटा फटेद आनसर की हो सकता है, वेरी गुड, शाबाज, एट लिस्ट यू हैव तो ट्राइ, कोशिश करनी है, लाइव सेशन दी विच अपा ज्यादा तर को सब्की करते हैं, और मैं क्याक सकता है, किया लगा है, अठ केंटे कर dahil reagरए? मेरे प्यारे बच्छो अगर वेरी 8 केंटे है, तो मैं करते सब करहें, मतलब तो खरादा, जो कोई दिक्कत नहीं है clear है होना पर downstream दी गल करांगे तो we have a distance 36 km ठीक है and time taking by cover the 36 km is 6r so we have a speed of upstream speed of downstream speed of downstream में कह सिक दें ds तो we have a formula distance upon time so 36 divided by 6 is equal 6 km per r is the speed of downstream particular कोई बोट है या कुछ भी आपका सिप कह सक दिया कोई दिक्कत नहीं एक तो तक सारे नों समझ आ चुक्या होएगा I hope बहुत enjoy दार अच्छा question है होन सारे नों पुछे कि speed of stream दी गल है speed of stream दी गल है so you have a 6 minus 5 upon 2 तो 1 by 2 is equal किना होजेगा तो अडेकोडे at least 0.5 km प्रती आ रहा होजेगा कोई दिक्कत नहीं है option number first बिल्कुल correct आएगा maximum to maximum students ने इस चीजनों अच्छे तरीके ना याद रखना यार पुलना नहीं है ठीक है जे पुल लगे सवाल तो अडेकोडे रॉंग होएगा हुन मैं दूसरा तरीका तो अडेकोडे की सीगा कि x बराबर तुसी value find करनी है x बराबर तुसी value find करनी है x बराबर तो अडेकोडे कुछ नहीं है थे तो तुसी इस नहीं लिख सकते हैं 1 by 2 डिरेक्ट में करदने कोई दिक्कत नहीं 6 बटे 6 हो जेगा और माइनस 4 बटे 8 हो जेगा ठीक है तो एक बटे 2 हो जेगा किते हैं ठीक है चलो अगला सवाल कर दें अच्छा खुबसूर्थ सवाल है अगला खोर है बड़ा अनन्द आएगा सवाल दे अंदर a boy can swim in the steel water at a speed of 10 km per hour एक बच्चा है और खड़े होई पानी दे अंदर swim करदा है 13 है तो दी speed 10 km प्रतिक एंटा है if the speed of a current speed of current would have been a 5 km per hour then the boy could swim 60 km मतलब 60 km जा सकता है तो simple जी कहानी है सब तो पहला simple जी कहानी है अपने कोड़े कि जे कल कर दे हैं कि बच्चा जो खड़े होई पानी देविचे 10 km speed है और oh current speed दे अंदर जानदा है 5 km तो definitely याद रखना कि time and thun मैं distance दसांगा कि जदो कोई rail गड़ी इको दिशाच जारी है और दूजी भी rail गड़ी दूजी दिशाच जारी है तो इसनों आपा कहने है सापेक्स चाल ठीक है की कमांगे आपा सापेक्स चाल कमांगे यानि आपा कह सकते है नो relative speed तो similarities here आपा कह सकते है कि मैं कह सकते है कि rate rate downstream rate downstream याद रखियो rate downstream is equal किना हो जेगा कोई दिक्कर नहीं है चलिए next we have a time taken to home देखो 60 km टोटल है जे अपने को ले distance मेरे प्यारे बच्चों जे 60 km है और जे मैं कह सकता है कि time total किना लग रहे है तो तुसी एक अल कह सकते हो कि particular सवाल दे अंदर time the formula आपा करना है तो distance बटा speed होएगा सट किलोमेटर जाना है तर डाउन स्क्रीम देवेच स्पीड यानि किनी है 15 है total किनी लग रहेंगे you can say कि चार कंटे लग रहें जे अपा इसे नो कह दिए कि time taken in the swimming 60 km to upstream this is the मैं कह सकते है no down कर सकते हूं time taken by swimmer in downstream stream and एही चीज आप अगर repeat करिये upstream दे अंदर कादेच repeat करिये upstream दे अंदर the similarities here तपह कह सकते हैं 60 बटे 5 बराबर किना लगेगा 12-5 बटे 6 km मतलब 12 कंटे लगए सवाल चापन पुछा गया सिगा कि ए बोए swim is still water speed of 10 km प्रतिय केंटा the speed of current water have been a 5 km पर आर then the boy could swim मतलब 60 km नो किने time दे अंदर cover कर सकते हैं तथ उसी answer दे चेक कर चुके होंगे किना answer आ रहे हैं come on जल्दी जल्दी दसो यार जल्दी जल्दी दसो सारे बच्चाना answer होना चाहिए किना answer आ सकते quickly quickly come on जल्दी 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 answer find करना time बिल्कुल भी waste नहीं करना time किसे भी student ने waste नहीं करना जल्दी जल्दी दा answer दसने सारे बच्चाने कि आप इस conclusion ती पहुंचांगे कि ओ बच्चा स्विम करेगा तो downstream दी जो cover करने वेच टोटल उनों किना time लगेगा तो 4 कंटे तुसी कैसे दें downstream in the 6th you can say that 4 answer will be right answer option no.4 बिल्कुल correct होएगा कोई दिककत नहीं है upstream दा होजेगा तो तुसी इनों upstream दे वेच कैसे दें 12 कंटे इवन की 12 कंटे upstream दा option कोई भी नहीं देता गया है clear है अच्छा सवाल है चलो अगे बाद दिया अगला question तो उनों एक और खुबसूरु जा दे रखे है खुबसूरुत question देना खुबसूरुत नजारे भी देखांगे कि इस question दे वेच की पुछा जारे सिंपल जा question है एक question तो नो PSPCL प्रिविए सिर पेपर च पुछा गया सिगा सेंब कोश्चन सी पिक करके थोड़े समने लेके आई है A man can swim at the rate of 4 km per hour in the steel water if the speed of the water is 2 km per hour then the time taken by him to swim 10 km upstream is right so we have a a key case in this particular question upstream the girl कर दें सब तो पहला आप upstream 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 we have upstream is equal 4 or minus 2 कर दांगे तो साथे कोड़े किना बचेगा 2 km बचेगा clear 2 km बचेगा हुन तोड़े दिमाग्च होएगा कि सर्थ उसी देखो downstream देंदर की होएगा ना still water plus आप कैसे स्टील water हो गया swimming हो रही है या पर कैसे दें current water है चल दे हुए पानी दे विच अगर पानी दे विच एक बंदा अगर simple जी गल है खड़े हुए पानी चे तेर रहा है और अगर पानी रेनिंग चे होजे तो अनो दी speed जोड़ जाएगी सेम सवाल है थे upstream दे गल पुछे जा रही है तो upstream दे विच इस case दे विच माइनस होजेगा और 10 km जान चे टोटल किना time लगेगा ठीक है यही सवाल पुछा जारा से ताइम दा formula होंदा है distance बटा speed होंदा है distance 10 km जान चे किना time लगेगा डिवाइड बाई करदा है तब 5 केंटे option नमबर 30 बिलकुल correct होजेगा कोई दिक्कत ही नहीं है यार एक एक लाइन दे सवाल है तुसी हमेशा डर दे रेने ओ डरना नहीं है शेशन बहुत अच्छा है या प्लीस मेनों जरूर दसने किदा लग रहे है शेर कर दे चलो नारदी नार यार ठीक है और कल कोशिश करांगे कि असी एक वक्रा कंसेप्ट भी जो शुरू किता सी हो दे वारे जिकर करो दसो किदा लग रहे है उनों शेर करो कंटीनियू ठीक है फिर आप अगे इद्धा ही वक्याबदा सेशन भी कंटीनियू कर दे रहांगे नेक्स्ट कोशन है थोड़ेकोडी बहुत अच्छा सवाल है कि स्पीड ओफ बोट अलोंग दा अगेंस्ट ऑफ कररंट आर ट्वेल किलोमेटर प्रती कर एंटा अट किलोमेटर पर रेस्पेक्टिवली एंड डैन दे श्पीड ओफ करंट इस किलोमेटर मतलब करंट सिसी त प्रेक्टिकली तॉरते सारी चीज़ां दासरे यह वाड़ा बेसिकली फॉर्मूला है मतलब पहला रूल जो मेरा है तो मेरे प्यारे बच्चो तुसी की कर सकते हूं बारा माइनस अठ बटे दो इस एक्वल चार बटे दो इस एक्वल किना होजेगा मतलब ट्रिक्स बहुत जरूरी है ठीक है इंपॉर्टन चीज है मतलब पानी दे नाल हो गया पानी दे गेंस्ट हो गया दोनों तुसी लिख सकते हूं थोनों इते पर्टिकुलर की पुछा जा रहा है सवाल दे अंदर एही चीजां इंपॉर्टन ने कि तुसी दस ने नदी दी चाल के नहीं है करंट दा सवाल थे करंट बिजली वारा करंट नहीं है किते मैं कवरी किसे बच्चे नो क्या मैं रीजनिंग करा रहा थे किसे क्लास दे अंदर मैं क्या भी A B C D एंज करके अलफाबेट करा रहा थे का मैं कि किता ने मैं दस्या भी देर आरा 26 alphabet in a मैं कि लैटर्स in a alphabet 26 letters हों देने तुसी एनु ब्लीव नहीं करोंगे कि मैं M तक लखाते 13 आखर मैं नहीं किया कि हुन वापस लिखो वापस दा मतलब भी किंज लिखना सीगा भी N लिखना सीगा कि Z, X, Y, W, N करके ठीक है तो उने कि किताना मैं सारे बच्चे नहीं क्या मैं दस्या नहीं वापस लेखके दिखाऊ हो नहीं तो in fact that कि ओस बच्चे ने कि किताना भी आम है ABCD दा लिखाई सीगी A2 लेके Z तक मैं लिखाई सीगी उन्हों तो उने कौपी नों पुठी करके बाएगया मतलब मैं कर भी लिया करन दा हन जी मैं तो पक्का करना पक्का जी तो दिखाई जो मैं देख्या थो कौपी पुठी करके बठा मतलब भी Z, A तक करता तो बहुते स्टूडेंट्स कई अपर ही पासोच लेने नाव है एक बोट है गोज 20 km डाउंस्टीम इन वन आर एक केंट इच बी किलोमेटर जा सकती है एंड सेम जानी बी किलोमेटर देविच दो केंठे लग दे जदों की वापस हों दिया है दसने की स्पीड ऑफ बोट इन स्टील वाटर किना है मदलब कि उस तुसी दसने की किस्ती दी उस नाव दी स्टील वाटर दे विच स्पीड केंड़ी है तक कम ओन गाज क्विक्ली तुसी जल्दी जल्दी आंसर फाइंड करने कोशिश करने है अल्टरनेट मैथड बहुत इंपोर्टेंट हों दिया है देखो जित आप प्रैक्टिकली तौरती क्वेश्चन आप करना है तो मैं कह सकते हैं कि स्पीड ओफ वाट इन स्टील वाटर किना है स्टील वाटर इन 허ब इंदर आप x किलोमेटर प्रतिकेंट्व आदधा लेना है जिन मैं कह सकता है जिस और इन कि मैं आप इस लिखे है कि स्ट्रीम किन नहीं है मतल Finnish स्ट्रीम किन नहीं है कि लायं कि एकरन का प्रतिकेंटेश्ट है दूसरा तुसी कहाओंगे कि speed of upstream ठीक है जी upstream करोंगे तो तुसी कहाओंगे कि x-y हो जेगा मैंने दसो भी सारे बच्चानों ए चीजां समझ आगिया क्लियर है कोई दिक्कट नहीं है ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों होन तुसी इन्हों एवी लेक्स आगि देओं कि b बटास तो अड़े कोड़े किन्ना हो जेगा x प्लस y टोटल किन्ना केंटे लाग देने एक लाग दे है तो अड़े कोड़ी equation नमबर पहला हो जेगा दूज्या जी तुसी क्या दोंगे upstream दी गाला है तो x-y बराबर थोटे कोड़े किन्ना केंटे लाग दे है विट में भी how many times taken by 2 केंटे तो अड़े कोड़े equation नमबर दो है equation नमबर पहले है तो जोड़नते तो अड़ा answer आजेगा clear हो जेगा कोई दिक्कट नहीं है ठीक है जी हूँ एसे सवाल नो जे तुसी कीदे नड़ करना है ट्रीक्स नड़ करना है देखो ट्रीक्स नड़ किदा पलटा दे सकते हूँ तो तुसी सब तो पहला सपीड फाइंड कर लोगे तो सपीड देविच डिस्टेंस बटा टाइम होंदा है डिस्टेंस तो अड़े कोड़े किनी है वी है इनों केंटे कवर किता जा रहे है मतलब बी किलोमेटर प्रतिकेंटा हो गया जे तुसी सिमिलर्टी यानि स्पीड अप्स्ट्रीम दी फाइंड करोंगे तो तुसी बी बटा दो लिख के बराबर किना कर दोंगे दास किलोमेटर प्रतिकेंटा कर दोंगे होन मेरे प्यारे दोस्तों तुन सवाल एथी की पुछा जा रहा है सवाल तुन पुछा जा रहा है कि स्पीड ओफ बोट इन स्टील वाटर दी गल है और स्टील वाटर वारे में तो नो पहला भी जिकर कर चुके हैं कि तुसी की करदना वा दोना नो पर्टीकुलर सवाल दे अंदर थोसी की करदना वा एथे जोड़ना या कटोना है सारे स्टूडेंट दसो जोड़ना या कटोना है बिलकुल जोड़ोंगे x प्लस y बटे 2 हो जेगा मतलब v प्लस 10 बटे 2 हो जेगा तो मतलब 3 बटे 2 is equal कितना हो जेगा 15 km पर आर will be answer दोस्तों सारे नों समझ आ गया clear है कोई दिक्कत नहीं है ये तुसी 30 तरीका लगना है तो x दो अबर पहली value है time पहला तो अडेकोड़ 1 कंट आया time दूजा तो अडेकोड़ लगबग 2 कंट आया तो तुसी ये नों की लिखोंगे एथे तुसी एही लिखोंगे x बटे 2 साडेकोड़ हो गया 1 बटे time पहला पलस 1 बटे हो गया time दूजा एथे time एंज करके x दा मतलब किनना 20 बटे 2 लिखोंगे एथे तुसी लिखोंगे 1 बटे किनना हो जेगा तो अडेकोड़ लगबग 1 हो जेगा और 1 बटे 2 हो जेगा एथे आंसर फाइंड करोंगे तद भी तो अनू 15 किलोमेटर प्रतियार ही मिलना है दसदे रो यार मिन्हों होंसला जा मिलदा रवे continue में ता नू teach कर रहे है एक देन आपा history create करनी है यह तुसी दासदेओं में डिसाइड करके है चलो कोशिश करांगे कि नाडे आपा लोडी-लाडी मनालांगे उस टेम आपा एक एहो जी class करांगे शाम नू पंज बजे लाइव कर देनी है और सवेरे continue पड़ोना है सवेरे 7 बज तक यानि जिदिचना लगबग थोड़े आउनवाडे पेपरां दे सबंदच मैत करांगे जबरदस तरीके नाड़ अईधन यह classes आपा बहुत सरीय करनी है ठीक है जिनने भी students है please share कर दे चलो नाड़ी नाड़ी सवाल बहुत अच्छी है अगला सवाल है एक बंदा स्वीम स्वीम डाउन स्ट्रीम एक डिस्टेंस ओफ 15 किलोमेटर इन आर एक बंदा है वो स्वीम करदा है डाउन स्ट्रीम यानि टोटल 15 किलोमेटर एक कैंटे दे नहीं तो आप आई दी की कर सकते है स्पीड ओफ डाउन स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम दा मतलब है पानी दे नाड़ नाड़ जाना 15 बटे एक 15 कि में लिखे है 15 यदी टोटल डिस्टेंस होगी एक कैंटा हो गया तो मतलब कि जदों भी याद रखना स्पीड दा फॉर्मूला होंदा है गती दा फॉर्मूला होंदा है टोटल दूरी बटे समय दूरी किन नहीं है 15 बटे एक बराबर किन आजेगा तो देखोडे 15 किलोमेटर प्रती कैंटा आजेगा किलोमेटर और कैंटा दे रखे क्लिर होनों केंदा सवाल दूजा तन दस्या जा रहे है थे अच्छे लेवल दा सवाल है most important है if the speed of a current is 5 किलोमेटर आर speed of a current दा मतलब किया है कि अगर नदी दी चाल 5 किलोमेटर पर कैंटे है ठीक है सवाल दी वेच एक दिखोंगे in fact that in fact that सापेक्स चाल बन जेगी किनी बन जेगी कोई इस्यू नहीं है किसे भी स्टूडेंट्स नो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए तो आप इथे लिखांगे speed of still water speed speed of still water still water पर किनना है तो आड़ेकोड़े x km पर आ रहे है किनना है x km पर आ रहे तब ताद में तो आनू की कवांगे relative speed किनी होजेगी relative speed दी गल है तब खड़े होए पानी अते total नदी दी तो यह होजेगी साड़ेकोड़े x plus 5 km पर आ रहे clear है जे मैं ऐही थे find out करांगा x plus 5 is equal total जो मेरेकोड़े speed आ रहे है वो 15 यहां तो x बराबर अपने कोड़े किनना होजेगा 15-5 is equal किनना होजेगा 10 km पर आ एक्स दी वैल्यू आगी आपा x की मन्या सिगा कि still water दी गल होरी still water दी speed है 10 km पर आ रहे अगर ओदे चे पानी आप नदी दी गल करिये पांच जोड़ दिये टोटल 15 km पर आ रहे होजेगा ता किसे भी swimmer नो 15 km जानते एक कंटा लगदा ता ओदी मैं क्या सगदा है कि speed of a down stream टोटल 15 km पर आ रहे होगया clear है होन सवाल है सिगा कि आपां find करना से time तुसी यह थी की लिखना है कि time taken time taken time taken in swimming time taken in swimming upstream कि यह upstream है तुसी लिख साकते 15 upon तो डेकोड़ किना होजेगा 10 minus तो डेकोड़ 5 is equal किना होजेगा 15 बटे 5 is equal किना होजेगा तो डेकोड़ 3 km पर आर होजेगा that is my answer ठीक है तो तुस दो option number 4 होजेगा कुछ questions है तुसी particular सवाल दे बेस्ते भी कर सकते हो कोई issue नहीं है screenshot ले सकते हो अच्छा सवाल है important सवाल है share कर देचलो को नारदीनार जो सवाल तो नो पसंद आ रहे है सवाल ठीक है अगला सवाल है एक मैन कहने रो 15 km per hour to downstream and 9 km per hour to upstream speed of the boat in the steel water दसने फड़ा वर दस दो steel water दे विच किना आएगा steel water दा answer दसो तुसी जल्दी जल्दी बिना pen बिना paper दसया जा सकता है बिना pen बिना paper सवाल दा answer कीता जा सकता है यानि कुछ भी मुश्कल नहीं है यह downstream दे रख है यह upstream दे रख है मतलब कि x plus y बटे किना हो जेगा आलो जी 15 plus 9 बटे 2 is equal करांगे तो 4 भी बटे 2 बराबर किना हो जेगा 12 will be answer option number 4 clear है ना सारे बच्चे दसो यार किसे एकने answer नहीं जल्दी जल्दी दसो मैं थो उन्हों सवाल जो तुसी सोचोंगे कि हां जी बहुत बच्चे ने comment सारे सारे repeat repeat बहुत है सवाल तुसी एंजे करो two times देख लो screen shot करके उन्हों और अगर थो उन्हों सवालना जल्दी जल्दी दसो यार आंसर किना आएगा तेइन बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है यानि logical तरीका बहुत important है logical तरीका important होना चाहिए तद ही तुसी answer find कर सकते हो otherwise थो न्हों सवालना चे problem ओनी सभाविक जी गल है जल्दी जल्दी come on guys quickly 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 quick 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 बिल्कुल बिल्कुल fast करो जिनना भी हो सकता है ठीक है अनों की पुछया गया थे ओही तरीका ओही लॉजिक ओही फंडे ठीक है तो अनों steel water पुछया गया तो तुसी लिखोंगे 8 पलस 4 बटे 2 बराबर किना हो गया जल्दी जल्दी एक मैंने अप्स्ट्रीम 12 किलोमेटर है डाउंस्ट्रीम 8 किलोमेटर तुसी दिसने की रोहिंग दस steel water steel water दसने 12 पलस किना हो जेगा थारा बटे 2 तो 3 बटे 2 बराबर किना हो जेगा 15 मतलब दोना नों जोडांगे 3 बटे 2 डांसर आ गया क्लीर है अगला सवाल कर दें अच्छा सवाल पुछांगे पर जबरदस्जा सवाल तानों टास्क देना सी है इनफेक्ट की मैं तानों सवाल करवाई दिना है क्योंकि कई बार बच्चे नहीं कर दिया अलगर जी मैं कह सकते है कि बड़े लाप्रवा बच्चे ने साथे अच्छे अच्छे बच्चे नहीं है सवाल है कि इस बाट गोज 6 km NRA इन स्टील वाटर मतलब शांति पानी देंदर 6 km प्रति 6 km केंटिज जा सक दिया तो बट टेक्स थ्राइस एज मच गइं सबस्क्राइब देड़े अगर मैं कह सकते है अगर वह चाल दी आ है थ्राइस आज मच टाइम मतलब तिन गुना जादा है स्पीड ओफ द परति किलोमेटर पर आर है तो सिम्पल जिगाल है सब पहला पर इस काम कर दें कि मैं कह सकते है कि let the let the speed let the speed of current तो सब्सक्राइब पर आर है सब्सक्राइब देड़े कोई दिक्कत ने थो तक ठीक है क्वेस्टन देकोर्डिंग बन जेगा 6 टोटल हो गया सब्सक्राइब देकोड़े 6 किलोमेटर पर आरहा मतलब पानी देगेंस्ट देखो एकता है तो टोटल टाइम किनना लग रहे है थ्राइस मतलब तिन गुणा ज्यादा टाइम लग रहे है तो एकवेस्टन बन जेगा तो अडेकोड़े 6 बराबर 6 तीए ठारा माइनस हो जेगा 3x 3x तो तो तुसी यह कह सब्सक्राइब देओ तो ट्रिक की कहन दिया तो अनू सवाल नू पहला समझ लो स्कैन कर लो सवाल दा क्वेस्टन कह रहे है कि एक बोट एक किस्ती है वो 6 km कवर कर लें दिया एक कैंटे च इंस्टिल वाटर खड़े होई पानी च बट टाइम यानि टेकस 3 तीन गुणा जधा टाइम लगदा है going to the same distance against the current मतलव against the current तेन गुणा ज़ूना ज़ादा टाइम लगदा है किना टाइम लगदा है السवाल अच्छा है BUT तुस्ती ROB answer कि मैं कर सकते हूं सवाल ता एही है ना जग तक कि तुसें अच्छे तरीके ना question नहीं समझोंगे तक तक तुसें एदा answer नहीं कर सकते हूं clear है सारे बच्चा नो सबनो clear है ठीक है होन ताड़ तो speed of a current पुछे आगे एह हुजी स्तीती दे वेच ता तुसें एक चीज नोटिस करोंगे कि तुनो एथी speed of a boat किना दे रखे है मैंने कह सकते हैं कि speed of a boat किना दे रखे है speed of a boat तुनो दे रखे है 6 km पर आ रहा है you have time 1 is equal 3x हो जेगा तिन एक्स हो जेगा ना time 2 is equal 3x हो जेगा बस एह चीज तुसी देखनी सेगी कि पहला एह जिम पानी है पानी दे गेंस्ट है और दुज्या पानी दे ना लिजा रहे है एह हो जी स्तीती दे अंदर हमेशा जदों भी सवाल फाइंड करना है तो तुसी एथी लिखोंगे एथी ट्रिक लिख दो छोटी जी मैं लेखके दे दना है speed of boat speed of boat upon तो अड़े कोड़े की हो जेगा speed of stream speed of stream is equal किना हो जेगा t1 plus t2 और तो अड़े कोड़े हो जेगा t1 1-t2 ता मतलब किना हो जेगा speed of boat किना है 6, speed of stream water किना है यह सानों नहीं पता तो अपनों की कर दे है अपनों के मान लेने है इज इक्वल आपके लिख सकते है टाइम पहला साथे कोड़े 3x है इज इक्वल साथे कोड़े x है दूजा पर लिख दागे 3x-x है तो साथे कोड़े cross multiply करांगे तो 6-38-6x हो ग करोंगे 4-12 तो मतलब तद भी तुसी find out कर सकते हूं तरीके बहुत जादा नहीं logically method ना तुसी answer find करना है logical तरीके ना जदो तुसी answer find करोंगे तो हड़ा answer बहुत इजली और stick बेसते आएगा clear होन तुसी की करना यह थे मैं कह सकते है कि speed अगर तुसी find करनी है of current of current find करोंगे तुसी लिखोंगे 6 cross multi ना बटा के है बराबर तो अड़ेकोड़े 4 बटे 2 है 2 हो गया cross multiply करोंगे कट्या जाएगा बराबर तो अड़ेकोड़े 3 km प्रती केंटा आजेगा इदा answer ठीक है जी answer बिलकुल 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 शाबास बचे तुसी answer find कर सकते हूं अच्छा सव बाइ बाइ और मैंने तुछी दसने session कितना लगया ठीक है share कर दे करो और share करकर के session super session बढ़ना चाहिए यानि simple जी गल है कि पंजाब दा जे तुसी तुसी कहने हो कि सर जी study बास्ती best channel है तक keep sport and please make time share it share share it share it share maximum time तक share करना है ठीक है जब तक share करना है तब तक कि ताड़े friends त any way I request you ठीक है मिल दें अगर कल तक ख्याल रखो take care bye bye and good night